श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ कार्तिक मास में पथवारी माता की पूजा स्थापना कैसे करें और पथवारी कब और कैसे बोए इसकी जानकारी शेयर करूंगी। कार्तिक के महीने में पथवारी बोकर और प्रतिदिन पूजन कर उनको सींचने से घर में कभी धन समृद्धता की कभी कमी नहीं होती। कार्तिक के महीने में तुलसी माता और पथवारी माता दोनों की एक साथ पूजा की जाती है। पथवारी कार्तिक माह के शुरुआत यानी पहले दिन में ही बोया जाता है और पूरे महीने इसको सींच कर पूजा किया जाता है। बारह महीनों में सबसे श्रेष्ठ महीना कार्तिक का महीना होता है। इस महीने में गंगा स्नान करने, दीपदान करने, तुलसी पूजा करने, पथवारी माता की पूजा करने आदि से अनंत गुना फल प्राप्त होते हैं। अब आइए जानते हैं कि पथवारी हमें कैसे बनाना है। पथवारी बनाने के लिए सबसे पहले गोबर, गेरू या हल्दी से ज़मीन पर लेपन कर देना है। तो यहाँ पर मैंने गेरू से लेपन कर दिया है। इसके बाद आटे से अष्टदल कमल बना दूंगी। अब इसके बाद पथवारी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक मिट्टी का कुंडा लेना है। आप मिट्टी के कुंडे के स्थान पर ईंटा से चारों तरफ घेर कर पथवारी बना सकते हैं। मिट्टी के कुंडे में हमें साफ स्थान की मिट्टी को डाल देना है। आपको यदि मिट्टी ना मिले तो आप गमले की मिट्टी का भी प्रयोग कर सकते हैं। पथवारी माता की स्थापना हमें तुलसी माता के गमले के पास ही करना है। सेम इसी तरह आपको ईंटा से चारों तरफ घेर कर बीच में मिट्टी डालकर पथवारी माता की स्थापना की जाती है। तो यहाँ पर मैंने कुंडे में मिट्टी भर दिया है। इसके बाद एक पत्थर के टुकड़े पर माता पथवारी का स्वरूप देकर अक्षत पुष्प का आसन देते हुए मिट्टी के कुंडे में विराजमान कर दिया है। केवल पत्थर रखकर भी पथवारी माता की पूजा कर सकते हैं। अब मिट्टी के अंदर माता को विराजित करने के बाद हम अब पथवारी बोएंगे। पथवारी बोने के लिए हमें पांच तरह के अनाज लेना है। आप पाँच, सात, नौ तरह की भी अनाज ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने पांच अनाज के रूप में चना, मटर, गेहूं, मक्का, जौ लिया है। सभी अनाज को एक साथ मिला लेंगे। सभी अनाज को हम मिट्टी के कुंडे में इस तरह से बिखेर देंगे और अनाज को बिखेरने के बाद थोड़ा सा हम जल का छींटा कर देंगे। छींटा हमें इतना करना है कि ताकि हमारी मिट्टी अच्छी तरह से गीली हो जाए। छींटा देने के बाद हम पुनः ऊपर से मिट्टी डाल देंगे और थोड़ा सा ऊपर से दोबारा से छींटा कर देंगे। तो इस तरह से पथवारी बोई जाती है। पथवारी में अनाज बोने के बाद अब हम मिट्टी के कुंडे को चारों तरफ से रोली का टीका कर देंगे। यदि आपने ईंटे से पथवारी बनाया है उस पर भी चारों तरफ रोली का टीका कर दें। तो इस विधि से कार्तिक के महीने में पथवारी माता की स्थापना की जाती है। पथवारी माता और तुलसी माता की पूजा का वीडियो मैं अपने अगले वीडियो में दूंगी। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय माता तुलसी, जय माता पथवारी की।